है गाइज वेलकॉम बैक तो मार चैनल आप लोगों से शेयर करने जा रही हूं यह मैंने अपनी डॉर्टर का मेकप किया है अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते तो आपको बता है पिछले दिनों मेरे घर में वैडिंग थी मेरे सिच्छ इन लौ के बेटे की तो वाप पर नि और गाइज बहुत पर निखार कर दिया और पर इसके बाद है हमारी लूमी क्रीम यह पर मैं लगा रही हूं लगा घूमी क्रीम यह है लैकमी की की क्रीम तो पने युसंतल के अंग निखार पर यह उसी ओई-स nieuई-सी शाइन आपके फेस पर चाहिए तो मैंने इखार पर य प्राइमर हो कि शॺआ हो कीं है लै पोड़े सरे करिय Jap और में अच्छा प्राइमर हो यте हुज में एक उपनी पॉर्स ओर में में क्राब होने का डर होता है बदसे कि होगा आपके पॉर्स होटाएंगेशल की यहां डाइशनीम्ट अपर तो यह एक इलमिनेटिंग ट्समेरा शेड है नैच्टरल तो यह बार यह निखार के फेस के लिए पर्फेट ता लेकिन मैं में मेक अपरती जारे थि लेकिन बंद नहीं हो जा थो ऑस कुछ न बहुत ज़्यादा ज़ूरी है मैं एक वेट ब्लेंडर से बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड करें तो जितना टाइम भी लगे ना बहुत अराम से ब्लेंड करो क्योंकि जैसे आप अपनी फांडेशन को ब्लेंड करोगे उतना ही फ्लॉलेस अपका मेकप होगा और यहां पर मै ब्लेंड का मेकप करें इसलिए इतना हैवी बेस नहीं चाहिए बहुत ही मीडियम सा प्राइमर और फांडेशन का यूज किया है तो क्योंकि आपको पते है गल्स किस्किन तो वैसे बहुत बहुत ब्यूटिफुल होती है तो पर ज़्यादा पर अपने आई मेकप पे और आ आप देख सकते है किस टाइब से मैं अपने literary अर्य पर वक कर रही है आप विसी ब्लेंडि प्रूस अपने क्रीज अरिय्या को मैं ब्रॉन छेड अप देख सकते हो इससे क्या हौह है कि हमारे अपन आई की चंतूरिंग एची तो इसके हैं तो Спad- मैंặt काजल नहीं है मतलब म ब्लैक बेज दे रही हूं जिससे कि जो हम उपर आइशेडो यूज करेंगे वो उसका बहुत अच्छा सा ब्लैकी सा एफेक्ट आएगा तो आप देख सकते हो मैंने काजल का यूज किया है अपने बेज के लिए तो इस तरह से मैं काजल को लगा के और अच्छी तरह से इसकी आइस पर समझ कर रही हूं तो इसमें आपको इतनी पर्फेक्ट लगाने की जुरूएत नहीं है क्योंकि इसको आपको अच्छी तरह से ब्लैंड ही करना है स्रफ अच्छा से एक बेज देना है मैंने बेज दिया था उसके उपर ही मैंने आईशेडो लगाया है और इसको बहुत अच्छी तरह से ब्लैंड कर रही हूं आपको हलका हलका सा आईशेडो लेते जाना है और उसके बाद अच्छी तरह से उसके उपर ब्लैंड करते जाना है और बहुत ही क्लीनली से आपको आप देख सकते हों कितने अराम-अराम से इसको ब्लेंड कर रही हूं और आप एक फ्लैट बिश ले लिए जिसके हल्प से मैं उपर वाले आई शेडो को ऊपर लगा रही हो आप देख सकते हों किस टाइब से जहां जहां मैंने अपना काजल अपलाइ किया था इसका मिलाक बे और बहुत ही अच्छा एक आपको आई स्मोगी आय लोक बहुत अच्छा मिलेगा तो आप देख सकते हो और आप मैंने अपने ब्लेंडिंग ब्लॉर से इसको अच्छी तरह से ब्लेंड करना शुरू कर दिया है तो जितनी आप ब्लेंडिंग करेंगे उतना ही बड़ी आपका अपने ब्लेंड कर देख सकते हैं यह बिल्कुल भी पैची नहीं है इकड़मिय मतलब फ्लॉलेस हो गया है क्योंकि मैंने इसको बहुत अच्छी तरह समझ किया कहीं है कोई पैच नहीं रहना चाहिए अगर ऐसे पैच रहेगा तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता तो ơn guys ुसके बार मैं अपना लूर लाइश नाय पर पने लूर्र लाइश नाय embod downstairs सोगाई रहे हुएं अपने काजल का यंज संकाम पार एक में कियों तों इसके बाद क्या करना है आप थूछा होगा अपने सोचा होगाomo तो सबसे पहले बुद आलिया कर रही हूं इससे तो आपका काजल एक फैलेगा नहीं और एक बहुत अच्छा इफेक्ट मिलेगा आपकी आइस को और आप देख सकते हो कितनी ब्यूटिफुल लग रही है निखार की आइस तो कमेंट में मुझे जरूर बताना कि आपको यह मेरा इजी वीजी ट्रिक कैसा ल आपका कि मेकप उता है और आपका मिजिया हूं एक वर्फेशनल लुक मी आगा था है तो आपकी आइस बहुत ज्यादा प्यारी लगती है खाग सर्थ किस्मोग को यूजेश में यूजज़ और उसके बाद में क्या कर्या हूं एक बहुत ही दिंसी लाइनर की आई राइनर कि अप्लाइ करने से क्या होगा गाइस जो भी आपकी कोई ग्लू के डौर से कोई कुछ है वो सब अपकी आपकी एकडम एवन और उसके बाद मैं यूज करीगी यह अपनी लोग लैश लाइन पर क्योंकि जो लोग लैशी जै वह एकडम कर देंगी इससे तो मस्कारा जुरू जल्दी जल्दी में रड़ी करी थी इसलिए मैंने कोई जादा प्रडक्स नहीं दिखाए जो भी प्रडक्स में यूज किये हैं वो दिस्क्रप्शन बॉक्स में बता दूंगी आप प्लीज चेक कर लेना तो इसके बार मैं पहले लिक्विड लिक्विड हाइलाइटर का य आप जब भी अपनी लिप्स्टिक यूज करते दो उस पर लिप्लाइनर ज़रूरी यूज करें एक तो बहुत अच्छी से लिप को शेप आजाती है और दूसरी कि आपकी लिप जो आपकी लिप्स्टिक है वो फैल्ती कम है तो गाइस सबसे पहले मैं लिप्लाइनर का तो यहां पर लिप्स्टिक यूज कर रही हो तो बहुत भी ब्यूटिफुल सी शेड है और मेरी पर्सनल फेवरेट है तो अगर आप भी न्यूट्स के फैन हो तो आप भी ज़रूर इसको एक बार ट्राइ करके देखना बहुत ब्यूटिफुल कलर है और हुलो फिल्साष्ट का आप उसके बाद मैं यूज कर रहे हो अपना वेत नगऑ का हाइलाइटर ऑगाइस बहुत भी प्यूटिफुल हाइलाइटर हैं तो यह है मेरा इसे मेरे शेड है पर इसके बात मैं यूज कर रहें सेटिक अबरे और यूज अजके इस着ते हिस्ट इसको लगाने के बाद एक दम फेस सेट हो जाएगा और बहुत एक दूए सी शायना जाती इससे सेटिंग सप्रेज से अगर आप दूए मेकप के फैन तो आपको ट्राइक करना चाहिए तो बहुत बहुत अच्छी तरह से टिका डाता है तो गैस मैंने अपने फेस मांस्क पर अच्छी तो इसके बाद मैं रड़ी होने वाली थी तो मैं टाइम वेस्ट बिल नहीं करना चाहिए और जो भी एक्स्ट्रा जो मैंने सब्सक्राइब किया उसके बाद मैंने उसको ब्यूटि ब्यूटिपल अंडर से सबच कर दिया और यह है निखार की फुल लोग तो मेर आपको यह लुक कैसे लगी और यह इजी वीजी सा मेकप कैसा लगा तो गर्ल्स के लिए यह मेकप बहुत ज़्यादा ब्यूटिफुल है तो इसका हैस्ट्राइल भी मैंने किया रहा बट मैं उसकी वीडियो श्यूट नहीं कर पाई बहुत जल्दी आपसे श्यार करूंग तो कैसे लगा आपको मेरा मेकप अगर आपको बसान दा है तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुम मत दूरना और बाई गाइस मिलते हैं नेक्स वीडियो में